लास्ट फ्राइडे में यानि कि आज से एक हफता पहले शैनाजगिल, डिलजीट एंड सोनम एंड शिंदा ग्रेवाल इन चारों की होसला रख पिक्चर को रिलीज किया गया था और हमने ऐसा नहीं सोचा था यकीनन के ये मूवी इतना जबर्दस वाला सूपर डूपर हिट होगी कि पंजाब इंडस्ट्री के पिक्चरों में सारे रिकार्ड तोड़ती हुई नज़र आईगी लगतार बॉक्स आफिस पर धमाल मचाती रही होसला रख लगतार फैंस के दिलों पर राज करती रही होसला रख जहां पर फैंस ने देख देखकर अपने रिव्यू शेयर किये और काफी शेहनास गिल को देखने के बाद इमोशनल भी हो गए ऐसे में मुवी इतना जादा बिजनस कर गई इसका एक सबसे बड़ा रीजन शेहनास कोरगिल है बाकी काफी सारे लोगों का ये सब भी कहना था कि उसमें दिलजीत भी है शिंदा भी है मानते हैं भई मानते हैं मगर दिलजीत ने शिंदा ने पहले भी पिक्चरों में काम कर चुके हैं ये लोग मगर इतना जादा मुवी सूपर हिट नहीं होई जहां शेहनास कोरगिल यहाँ पर इंकलूड होई तो शेहनास गिल के एड होते ही जबरदस वाला बॉक्स आफिस पर धमाल मचाया और तावर तोड बिजनिस करती हुई नजर आई अब तक एक हफ़ते में 28.25 करोड का बिजनिस कर चुकी है यानि के सवा 28 करोड रुपे इस वाली मुवी को कामियाबी मिल चुकी है 28 करोड रुपे की जो अभी तक का पूरे स्केटमेंट निकल कर सामने आया है बाकिस के लावा जो सॉंग ट्रेंड कर रहे है सोशल मीडिया पर पंजाबी टिप्स के उपर इसके सारे सॉंग को रिविल किया गया है वहां की अर्निंग अलग है मगर पिक्चर जो बॉक्स ऑफिस से कमाया गया पैसा है वो 28.25 यानि की सवा 28 करोड रुपे अभी तक इस मूवी ने कमा लिये हैं और अभी आगे भी परफॉमेस जा रही है और ऐसे में पंजाबी इंडस्ट्री में ये एक नमबर वन पिक्चर बन गई है बिजनिस के मामले में जो इतना जबर्दस तरहा से इस वाली पिक्चर ने बिजनिस करके दिखाया है वाखिमें सबी पंजाब, पंजाब इंडस्ट्री के अंदर जितने भी सारे अक्टर, अक्टरीस हैं उन सब की आँखे खुल गई हैं इस वाली पिक्चर का बिजनेस देखने के बाद और सब को उन लोगों को मूतोड जवाब भी मिल गया जो कल तक ये कहा करते थे कि शेहनास को एक्टिंग नहीं आती I hope कि उनको बहुत करारा वाला जवाब मिला होगा बहुत अच्छे से उनको उस सवाल का जवाब मिल गया होगा जो कहा करते थे कि शेहनास को और गिल की एक्टिंग बिलकुल जीरो है कोई एक्टिंग नहीं आती कोई एक्सप्रेशन नहीं है जाकर मूवी देखो पता चलेगा आपको भी